हाय फ्रेंड्स, मैं विशाखा Naturallifestylevishi में आप लोगों का स्वागत करती हूँ और मैं आज army school pre public school को दिखाने वाली हूँ। सो मुझे लगा कि बहुत सारे लोग होते हैं जो देखना चाहते हैं कि स्कूल आर्मी स्कूल कैसा होता है, तो मैं इसके लिए एक छोटा सा वीडियो मैं तैयार की हूँ आप लोगों के लिए। आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये पूरा रोड अभी जा रहा है, तो ये आर्मी का फैमिली क्वार्टर है, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये मैंने वीडियो में जब मैं बना रही थी तो कुछ भी नहीं बोल रही थी और फिर वहाँ पे गाड़ी वाड़ी आ रहा था, तो इसलिए मैंने उसे, मैंने उस वॉइस को हटा दिया है। आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा कि इसमें बहुत अच्छे अच्छे प्लांट लगे हुए हैं और मेरा ये बेटा है जो केला के पौधा के पास जाके खड़ा हो गया है। आप लोग देख सकते हैं कि मैं बाहर निकल चुकी हूँ और ये दौड़ रहा है। ये 300 मीटर के अंदर में ही आता है। बस क्वार्टर से निकलते हैं हम लोग। ये क्वार्टर का मेन गेट है जो आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। मैंने बाहर निकल गई हूँ और ये रोड आ गया है पूरा। यहाँ पे बहुत सारा गाड़ी वाड़ी चलता है। ये मेन रोड बोलता है हमारा। और यहाँ पे अलर्ट किया गया है कि गति सीमित और धीमी चलाएं। और यहाँ से बिल्कुल स्कूल ज़्यादा दूर नहीं है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को क्वार्टर से लेके स्कूल तक का मैं एक वीडियो तैयार करती हूँ, जो आप लोग, जो लोग फ़ैन हैं, आर्मी फ़ैन है, वो लोग देखेंगे और, और उन लोगों के लिए ये वीडियो है। ये आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, ये पुल जैसा बना हुआ है, हल्का बाउंड्री दिया हुआ है। ये बाउंड्री के उस पार स्कूल है और बाउंड्री के इस पार ये हमारा क्वार्टर है। और यहाँ पे ये पुल है छोटा सा। इस पुल से बस पुल के उतरने के बाद ही है, ये राइट साइड में पड़ता है हमारा, आप लोग देख सकते हैं। चलिए फिर मैं अंदर स्कूल के अंदर मेन गेट है ये स्कूल का, और मैं अंदर आ चुकी हूँ। और चलिए फिर हम लोग चलते हैं स्कूल की तरफ। आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और रेड कलर का बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा कि मेरी नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक ज़रूर पहुंच सके और फटाफट पहुंच जाए सबसे पहले। तो आप लोग देख सकते हैं कि रेड, येलो और बहुत सारा कलर है, इसको मिला के और एक खूबसूरत सा स्कूल तैयार किया गया है। क्योंकि प्री पब्लिक स्कूल है, बच्चों का स्कूल है, तो कलरफुल तो होता ही है। और ये आर्मी स्कूल है, बहुत अच्छा है। मेरा बेटा खुद इसमें पढ़ता है और आप लोग देख सकते हैं कि अभी यहाँ पे कोई नहीं है क्योंकि स्कूल अभी सारे बच्चे अंदर हैं, पढ़ाई कर रहे हैं और मैं कुछ काम से अभी निकली थी तो स्कूल में मुझे ऑफिस में कुछ काम था तो मैं निकली थी, तो इसलिए मैंने आपको वीडियो दिखा दिया कि चलिए आप लोग भी मेरे वीडियो को देखकर और
चले।
तो फ्रेंड्स मैं अब एकदम गेट के पास में आ चुकी हूँ और आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये गार्ड साहब बैठे हुए हैं यहाँ पे और बिल्कुल अंदर ऐसे नहीं आने देते हैं जब तक कंफर्म नहीं कर लेते हैं कि आपको क्या काम है। तो ये कंफर्म कर रहे हैं मेरे से कि क्या काम है और काम पता करके ही तभी ये अंदर आने देते हैं।
लाइक करिए।
तो चलिए मैं अंदर चली जाती हूँ और फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि स्कूल का क्या ये नज़ारा है। ये स्कूल मेरे को तो बहुत खूबसूरत लगता है, बहुत अच्छे से बनाया गया है, बहुत फ्लावर्स वगैरह बहुत अच्छे से। और मेन है पढ़ाई, पढ़ाई बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और आप लोग देख सकते हैं अब छुट्टी की टाइमिंग हो गई है, सो सारे बच्चे थोड़ा बहुत बाहर निकल रहे हैं, खेल रहे हैं। और ये छुट्टी की टाइमिंग हो गई है तो सारे बच्चे लाइन लगा के अभी जा रहे हैं लाइन में लगने के लिए। पेरेंट्स आएंगे और यहाँ पे पेरेंट्स को ही बच्चे बच्चे अकेले घर नहीं जाते हैं बिना पेरेंट्स के। पेरेंट्स आएंगे तभी अपना इंट्रोडक्शन देंगे, तभी वो मिलेगा, बच्चा मिलेगा और I card दिखाने पर ही मिलेगा। आप लोग देख सकते हैं कि ये मेरे मेरा बच्चा अभी नर्सरी में है और ये नर्सरी क्लास का रूम है। और मैं गेट तक आ गई हूँ, मैं अंदर जाती हूँ अभी मैम से कुछ बात करूँगी, मुझे अर्जेंटली कुछ काम आ गया था। ये बच्चे खेल रहे हैं, नर्सरी क्लास के बच्चे हैं, कितने प्यारे प्यारे। और मेरा काम अब कंप्लीट हो गया है तो मैं और बाहर का नज़ारा आप लोगों को दिखा देती हूँ कि ये ग्राउंड कैसा है। आप लोग देख रहे होंगे झूला वगैरह बहुत अच्छा अच्छा लगाया हुआ है इसमें। और बच्चे पानी बॉटल बाहर रखते हैं और किसी को दी लोग हैं जिसे हम लोग बाई बोलते हैं, वो लोग भी बहुत हैं। और टीचर्स बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे हैं, बच्चे फ्रेंडली हो जाते हैं। और मेरा बेटा तो बिल्कुल भी मना नहीं करता है जाने के लिए, वो तो डेली कहता है कि मुझे जाना है, स्कूल ही जाना है मुझे। आप लोग देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत लग रहा है, पेड़ पौधा बहुत अच्छी तरह से लगाया हुआ है। और मैं एक छोटा सा बस यूँ ही आप लोगों के लिए वीडियो तैयार कर ली, क्योंकि अच्छा लगता है जब हम कहीं जाते हैं उस इमेज को कैप्चर करते हैं। आप लोग देख सकते हैं।
कितना खूबसूरत है। यहाँ कुछ कुछ पिक्चर ऐसे लगाए हुए हैं जो बच्चों को, बच्चों देखें, बच्चे देखेंगे तो खुश हो जाएंगे, अच्छा लगेगा, पढ़ेंगे, उसको ऑब्जर्व करेंगे, लेंगे। आप लोग देख सकते हैं। आर्मी स्कूल is best. आप लोग अपने बच्चे को आर्मी स्कूल में डालना चाहते हैं तो ज़रूर डाल सकते हैं। और फ्रेंड, आप लोगों को और कुछ जानकारी चाहिए हो आर्मी प्री पब्लिक स्कूल से या आर्मी स्कूल से तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching my video. Bye bye.